20 साल में 25 फिल्में प्रोड्यूस करना कोई मामूली काम नहीं है, मगर हमारे आज के जो गेस्ट हैं सेलिब्रेटेड producer Vashu Bhagnani, उन्होंने ये फीट अकम्प्लिश किया है एंड उनकी 25वीं फिल्म Youngistaan इस शुक्रवार को रिलीज होने जा रही है। तो friends, let's welcome Vashu Bhagnani and his debut making director Syed Ahmad Afzal. Welcome to ETC Bollywood Business.
Thank you, thank you Komal ji.
Vashu ji, 20 साल में 25, अ, फिल्में कंप्लीट करना मतलब it's, it's absolutely almost an impossible task जैसा, यू नो, आज के माहौल में जब film making is become so difficult, finance is become so difficult, you know, corporatisation से पहले मुश्किल था, अब थोड़ा ईज हुआ है सिचुएशन, लेकिन 25 फिल्मों को कंप्लीट करना ये मतलब आपने कैसे अकम्प्लिश किया?
देखिए, मुश्किल तो डेफिनेटली लगता है, मुझे भी लगता था बहुत मुश्किल है, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं बीच में चार साल इंडस्ट्री से भी आउट हो गया था इस बीच साल में।
एग्जैक्टली, तो एक्चुअली 16 साल में 25 फिल्में हैं।
सोलह साल में पच्चीस में बनी। मैं आपसे कहूँ कि फिल्म फिर भी बन जाती है आज के टाइम में। आज के टाइम में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया है मार्केटिंग, जो पहले शायद नहीं था। मार्केटिंग मैंने बहुत की है और बहुत अच्छी की है, सारी दुनिया को पता है, लेकिन अभी मार्केटिंग का जो कॉस्ट और जो बाकी चीज़ें ना, वो पूरी इंडस्ट्री को हिला रही है। जैसे मैंने उस दिन खुद कहा था कि आने वाले दस साल में पच्चीस फिल्म बनाऊंगा, बोल के तो आ गया मैं, अब मैं बनाऊंगा भी, but I have to change the whole trend.
हाँ, लेकिन इतना आसान नहीं है।
I tell you, मैं आपके आने के पहले ही पीवीआर में मीटिंग करके आया कि नेक्स्ट मैं क्या करूँगा, प्लानिंग करूँगा कि I am going to make certain movies where I am going to release on Monday, because there is no other chance if you release, release on Fridays. और जिस तरह का आठ आठ दस दस बारह बारह करोड़ पब्लिसिटी में लग रहा है, यू नो, तो पिक्चर में पैसे कब डालेंगे?
तो मंडे की रिलीज से क्या होगा?
मंडे के रिलीज से ये फ़ायदा होगा कि एक नया ट्रेंड चालू होगा कि इसकी पब्लिसिटी सिर्फ आपको इंटरनेट पे मिलेगी जो फ्री की होगी। और ये दो दस करोड़ रुपया जो हम पब्लिसिटी में खर्चा करते हैं, ये डायरेक्ट हम पब्लिक को बोलेंगे तुमको ये टिकट पचास रुपये में देंगे या अस्सी रुपये में देंगे, तो आपको टिकट प्राइस सस्ती मिलेगी और अच्छी पिक्चर देखने को मिलेगी।
ओके,
एडवर्टाइजिंग आप खुद ढूंढिए,
हम्म, मतलब आप मार्केटिंग और प्रमोशन पर बहुत ही, हाँ हाँ, नेचुरली not,
माना सम पिक्चर्स, माना you can't do all the movies, because जब बड़ी फिल्म बनानी है वो करना है, because there are some film, अगर मैं कल कोई आठ दस करोड़ की पिक्चर बनाता हूँ या पाँच करोड़ बनाता हूँ, उसके अंदर मैं दस बारह करोड़ की पब्लिसिटी कैसे करूँगा? It becomes you know like too bigger risk.
exactly.
आज देखिए हर हफ्ते दो दो तीन तीन पिक्चरें हैं, फाइनली स्क्रीन्स मिलना, शोज होना, because everything is not, not in your hand, there are limited screens to work on today.
और बढ़ते बढ़ते बढ़ेंगे, ओवरनाइट तो नहीं बढ़ सकते हैं।
बढ़ेंगे राइट। तो वन तो, तो क्या दीस ये जो नया ट्रेंड एक चालू होना चाहिए कि जो मीडियम सिनेमा है ना, ये Weekend को नहीं रिलीज होगा, मंडे को रिलीज हो, तो उनका Weekend होगा ट्यूसडे।
हम्म, हम्म।
ये अब एक दिन का काम नहीं है, it may change a lot, but you have to change some ideas to release the cinema.
फिल्में सब अच्छी बनती है, पब्लिक आ नहीं पाती because Weekend को टिकट 200, 300, 400 का होता है और हर आदमी जा नहीं सकता है।
सही बात है, सही बात है,
हमें लगता है कि हम 5 करोड़ की पिक्चर बना रहे हैं, पर लेकिन पब्लिक के लिए तो वो 100 करोड़ की पिक्चर है, because they are paying the same.
correct, Same ticket rates, exactly,
So there has to be some kind of you know new generation of theatres और may be the marketing point की जिसमें पब्लिक को सस्ती टिकट मिले।
सही। तो अफजाल जी, आपने ये पहली फिल्म बनाई है, पहली फिल्म में आपके पास स्टार्स के नाम पर कोई बहुत बड़े स्टार्स नहीं हैं। Jackie is a relative newcomer. तो जैसे वाशु जी ने बताया कि, अ, 200 और 250 रुपए की टिकट लेकर छोटी फिल्मों को देखने नहीं आते, आपको इस बात का डर है?
सर, अ, बाकी जो मार्केटिंग और जो उसका इकोनॉमिक्स इन्वॉल्व है फिल्म मेकिंग की, मैं उस पर ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा, बट ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आपके पास कंटेंट अच्छा है और आप इस काबिल है फिल्म के उसमें दो घंटे ऑडियंस बैठ के उसे अच्छा से देखे और म-, मज़ा ले, तो मेरे ख्याल से ये एक अपने आप में बहुत बड़ी जीत है। लेकिन at the same time we also have to look at the economics of the film, like we have to get back the money which has been, which has gone into the making of the film. As always sir से जो मैंने सीखा है ये कि आप फिल्म बना रहे हैं, फिल्म बनाएं और उसके साथ साथ उसका एक कमर्शियल एस्पेक्ट भी दिमाग में रखें कि भाई आपको भी रिकवर भी करना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और ये एक तरह से डायरेक्टर के लिए एक जिम्मेदारी होती है टुवर्ड्स हिज producer. कंटेंट अच्छा हो, उसके साथ साथ थोड़ा सा उसमें कमर्शियल एलिमेंट हो जिसकी वजह से मतलब फिल्म चले भी और क्रिटिकली अक्लेम भी हो।
कमर्शियल हम्म, हम्म।
मैं आपको कहूँ कि जब अफजाल भाई मेरे पास ये कंटेंट की जहाँ इन्होंने बात की, जब लेके आए तो जो कॉन्सेप्ट इन्होंने मुझे पहली बार ही बोला था, इनकी लाल आंखें थी और पेन से लिखी हुई पूरी डायरी में स्क्रिप्ट थी।
हम्म,
जैसे ही उन्होंने कॉन्सेप्ट कहा कि जिस तरह से इनकी फिल्म बनी है, इस विषय में हमारे हिंदुस्तान में 50 साल में फिल्म नहीं बनी है, प्रधानमंत्री पे पिक्चर आज तक नहीं बनी है।
हम्म, हम्म,
आज सबसे बड़ा मुद्दा हर 5 साल में एक चीज़ का आता है, हर 5 साल में, कि इस देश का प्रधानमंत्री कौन, लेकिन इस पर सिनेमा कभी नहीं बना है।
करेक्ट, सही बात है।
This is the first time ever in Indian history कि 50 साल के अंदर में ये पहली बार प्रधानमंत्री पिक्चर बन रही है और कमर्शियल पिक्चर बन रही है। और जो सिनेमा में जिस तरह से इनका, he is a very good writer actually.
हम्म, हम्म,
मैं इन पे जब इन्होंने पूरा मुझे नरेट किया ना, तो मुझे लगा कि अगर किस तरह से मैं इनसे स्क्रिप्ट ले भी लूँ कोई कारण से, बिकॉज नया आदमी है शायद बच भी जाए, दे भी दे, पर जो इनकी दिल की जो बातें हैं और जो लिखित है ना, शायद वो आदमी दूसरा समझ नहीं पाएगा।
दे भी दे, हाँ, ओके,
तो it is better to make a movie with him only, तो एटलीस्ट वो जान और वो उसके अंदर वो रहेगा।
उसका जो सोल है वो बरकरार रहेगा।
और दूसरी बात मैं कहूँ कि आपने प्रोमो देखे हैं, कोई ये नहीं कहेगा कि इनकी पहली फिल्म है, चाहे वो फ्रेमिंग बोलिए या डायलॉग डिलीवरी बताइए या एक्टर।
सही बात है, बिल्कुल सही, करेक्ट,
हमारा फारूक साहब रहे नहीं, बट वो हमारे साथ फिल्म में है, वो हमेशा ये कहते थे यार ये लड़का बहुत आगे बढ़ेगा। जैसे जैकी को लास्ट में बोल के गए कि एक पेन देके गए कि ये तेरा गेम चेंजर है picture. He is given the blessing to this movie and genuine blessing. मतलब when he left on twenty second night at twelve, twelve midnight, I know the time, दूध का दूध भी पी रहा था मैं इंदौर डेली कॉलेज के अंदर, मेरे सामने इनसे कहकर इनको एस एम एस भी किया है कि अफजाल जो भी काम है जल्दी कर ले, छोटा भी काम छोड़ना नहीं है, मैं दुबई जा रहा हूँ।
सही बात,
See back of the mind, you know, ऊपर वाले को पता था कि उनके मन में कुछ आया था कि मुझे सब काम कंप्लीट करके जाना है।
और पूरा कंप्लीट हो चुका था उनका काम।
तो last shot
एब्सोल्युटली।
सब कुछ आखिरी शॉट देकर गए।
and see arrogance of Vashu Bhagnani, मैं कोई भी फिल्म आज तक सिंक में नहीं करता हूँ। इस पिक्चर में जैकी ने और इन्होंने मिलकर मेरे को प्रेशराइज किया कि ये होना चाहिए, मैं एग्री कर गया, एग्री कर गया तो फारूक साहब की डबिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर वो नहीं होता डबिंग तो एक you know आवाज़ हमें, तो there there is all blessing in this movie.
तो डबिंग आपको कहीं और से एग्जैक्टली एग्जैक्टली हम्म मतलब जो सही होना था वो सही होके रहा।
हम 16 अक्टूबर को जो चीज़ अच्छा होना होता है ना, मैंने फारूक साहब से आज तक काम नहीं किया, मुझे पता भी नहीं किस तरह के इंसान थे आज तक, लेकिन किस तरह से उनका साइनिंग हो जाना।
सही।
And when we met first time in October, मुझे याद भी है शायद 12-15 अक्टूबर को, नहीं सॉरी 16 अक्टूबर के बाद करीब 20-22 अक्टूबर को मिला था। लवली पर्सन, कैसे पिक्चर, उन्होंने कहा कि मैं ऐसे पिक्चर करता ही नहीं जब तक मैं स्क्रिप्ट मुझे अच्छी नहीं लगती है। I don't go only for money और दिस थिंग.
सही बात है, बिल्कुल।
तो एवरीबडी हमेशा लिमिटेड काम किया, तो हर चीज़ अच्छा होते गया।
उन्होंने अपने पूरे लाइफ टाइम में लिमिटेड फिल्में की हैं। बिल्कुल।
Like Japan was the place you know जहाँ 40 साल तक आज तक कोई नहीं गया।
जापान एज अ लोकेशन क्यों सेलेक्ट किया?
हमें कुछ ऐसी लोकेशन चाहिए थी तो जो काफ़ी दिनों से एक्सप्लोर नहीं की गई है, जो जापान का एक बैकड्रॉप है, जो उसका पैलेट है, और वो वाकई में हम सिर्फ बातें सुनते थे, जब हम पहुँचे वहाँ पर तो हमें अंदाज़ा हुआ कि यही चीज़ तो चाहिए थी।
अच्छा।
जापान से बेहतर इस स्क्रिप्ट के लिए कोई लोकेशन नहीं थी, और वो भी सजेशन सर का था, उस पर हमने वर्क करा और फिर फर्दर थोड़ा सा रिसर्च करा और ये करा, and then we went ahead with it.
अच्छा, कोई और जगह। Vashu ji, Japan की shooting was it very expensive?
थोड़ी बहुत एक्सपेंसिव थी, बट मोर देन एक्सपेंसिव। जब इन्होंने मुझे स्क्रिप्ट सुनाई ना, तो इनकी जो फर्स्ट 10-15 मिनट्स है ना, वो या तो यूएस में हो सकती थी या जापान में हो सकती थी, न दुबई हो सकती थी, न हांगकांग, न बैंकॉक, कोई भी नेबरिंग कंट्रीज में नहीं हो सकता था।
Ji ji. Okay okay
Because the story is such, he is a prime minister, तो उसका जो बैक स्टोरी ऐसा होना चाहिए कि he is not aware about India, कैसे वो इंडिया आते हैं और कैसे डेस्टिनी उसको प्राइम मिनिस्टर बनाता है।
okay.
तो ये सब चीज़ों के लिए हमको एक ऐसी लोकेशन देखनी जो दिमाग में ही लोगों के नहीं है कि वहाँ एक आम आदमी है, वहाँ गेमिंग कर रहा है और वहाँ नौकरी कर रहा है, एक आम आदमी की तरह टाई पहन के घूमता है, गर्लफ्रेंड के साथ में बैठा हुआ, किसी को लेना, नोबडी नोज इवन कि ये आदमी हिंदुस्तान कभी जाएगा। And one point of time उसको इंडिया आना पड़ता है और इंडिया का प्रधानमंत्री बनना पड़ता है।
Vashu ji, आपने कहा कि ये प्राइम मिनिस्टर की कहानी है एंड uh, इससे पहले इंडिया में ऐसी फिल्म नहीं बनी है, तो क्या इसकी रिलीज की टाइमिंग भी आपने उसी हिसाब से सोची है because elections are round the corner?
हमने अक्टूबर में पिक्चर चालू की और हमने ये सोचा नॉर्मली दिसंबर में ख़त्म हो जाएगी तो मार्च या अप्रैल में लगा देंगे, और डेट हो गया, डेट जैसे अनाउंस हुआ हमारा, हमने शायद नवंबर दिसंबर में डेट डिसाइड किया था, जनवरी में डिसाइड हो गया कि अप्रैल में इलेक्शंस हो रहे हैं। एक्चुअली जनवरी में नहीं, मुझे लगता है फेब्रुवरी में रिलीज हुआ,
अभी सर फेब में सर।
सही सही सही।
फेब में हुआ है। तो इट्स ऑल कोइंसिडेंस कि ये फिल्म इस टाइप की।
हम्म, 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 हम्म।
और मैं जब मैं देखता हूँ ना कि एक कुर्सी पकड़ के आदमी खड़ा है कि इसका पीएम कौन बनेगा, तो मुझे लगता है तो भैया अभिमन्यु कौन बनेगा, क्योंकि मैं तो अपना पिक्चर सोच रहा हूँ।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो अफजाल जी कितना कॉन्टेम्प्रेरी है? प्राइम मिनिस्टर की तो कहानी है बट कितना कॉन्टेम्प्रेरी है इस फिल्म का सब्जेक्ट?
अगर मैं एक लाइन में बताऊं तो ये है कि the youngest prime minister of India in a live in relationship. So इससे अपने आप में पता चल जाएगा ये कितना बोल्ड स्टेटमेंट है, कितना प्रोग्रेसिव है, और साथ साथ जो हम आम तौर पे ज़िंदगियों में देखते हैं कि लोग लिव इन रिलेशनशिप्स में रहते हैं, लेकिन साथ साथ उस आदमी का प्रधानमंत्री होना भी एक डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ख्याल से ले आता है उसके ऊपर। और ये सोच के ही हमने दिमाग में कि एक प्रोग्रेसिव थॉट को लेकर ही इस कहानी को बनाया कि जिसमें आम तौर पे देखा जाता है कि लव स्टोरीज़ में कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट होती है, चाहे वो माँ बाप की तरफ से हो या कुछ इंटरनल रिलेशनशिप की तरफ से हो। हमने कहा कि लव स्टोरी में ज़रूरी नहीं है कि हम वही कॉन्फ्लिक्ट्स रखें, हो सकता है कि एक कोई कॉन्फ्लिक्ट सियासत या पॉलिटिक्स की तरफ से आ जाए। तो ये basically essentially it is a love story in the backdrop of Indian politics.
Indian politics. Youngistaan किसकी सोच थी ये टाइटल?
इस सोच भी सर की थी।
अच्छा, तो मतलब प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले यही है। <laughs> अब ये पेप्सी के साथ जो हुआ, प्रॉब्लम क्या था एग्जैक्टली एंड प्रॉब्लम का रेजोल्यूशन क्या हुआ?
2009 में मैंने ये टाइटल रजिस्टर किया था और मुझे बहुत ही अच्छा लगा था। बेसिकली फालतू पिक्चर जो जैकी की बनी थी उसका टेंटेटिव फर्स्ट टाइटल Youngistaan था।
ओके,
और हम लोग कोर्ट में भी शायद मुझे लगता है इस कारण से जीते, बिकॉज हमने कहा कि हमने 2009 से लेके इसको चार पांच बार हमने रिन्यू भी किया था हर साल, ना कोई बात करने आया, कोई ना कोई पूछने आया। Plus we are not selling any Pepsi और we are not selling anything food. तो कोर्ट में काफ़ी बातें हुई, हाई कोर्ट में दिल्ली में हमने यहाँ से लॉयर्स भेजे, सोनी वालों ने लॉयर्स भेजे। फाइनली जज ने कहा कि नो आप खाली ये लाइन लिख देना कि it is nowhere connected with Pepsi.
तो ये आपके ओपनिंग टाइटल्स के दौरान या उसके बाद डिस्क्लेमर काइंड ऑफ थिंग।
एक डालना पड़ेगा, डिस्क्लेमर डालना पड़ेगा या
आप ही की फिल्म के साथ दो और फिल्में रिलीज हो रही इस शुक्रवार को, तो ऑडियंस का अटेंशन, ऑडियंस का टाइम बट जाता है, तो आपने कोशिश की कि एक सोलो वीक आपको मिले या you are not really concerned with these things?
नहीं नहीं डेफिनेटली ऐसा गलत नहीं कहना चाहिए। मैं डेफिनेटली कंसर्न था, कंसर्न हूँ, कंसर्न रहूँगा। दिसंबर में जब मेरी फिल्म ये रिलीज़ हमने प्लान किया था, उस दिन 28 मार्च को सिर्फ Vashu Bhagnani की ये फिल्म थी Youngistaan, और कोई नहीं थी।
Correct.
ड्यूरिंग जय हो के रिलीज़ में उन्होंने प्रोमो डाल दिया कि ओ तेरी रिलीज़ हो रही, तो वो आ गए। दो हफ्ते पहले ढिशकियों भी अनाउंस हो गया। तो यू नो अभी मैं अकेला था, ये दोनों आ गए तो आई कांट गो बैक, कि मैं अगर आगे कोई अगर वापस डेट ढूंढता फिर कोई और आ जाएगा। But we have to think today कि उनकी भी फिल्म है, उन्होंने भी पैसे डाले हैं, उनको भी शायद कोई डेट नहीं मिल रहा होगा इसलिए आ गए। And we all and family today, film family है। You know Atul is my मना फैमिली मेम्बर, उधर राज कुंद्रा अपना दोस्त है। नॉर्मली बड़ी फिल्म अगर रिलीज़ होती है तो पैंतीस सौ स्क्रीन में होती है, वी फील वेरी हैप्पी। हम तीनों मिलकर अगर पैंतीस सौ स्क्रीन कर रहे हैं, we are very still happy.
लेकिन
पैसा उनको आता है पंद्रह से बीस पच्चीस तीस करोड़, हमको भी उतना आ जाए, हम डिवाइड कर लेंगे उस हिसाब से। You have to think only positive. मैं अभी पीवीआर से आया, मैं वही उनको कहा कि you have to release less than thousand screens. आप नौ सौ करेंगे हम हैप्पी, आप आठ सौ करेंगे हम और हैप्पी। मुझे नहीं चाहिए बारह सौ पंद्रह सौ स्क्रीन, ये अननेसेसरी फाइट में जाना ही नहीं है।
हम्म, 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 हम्म,
Let everybody release the movie properly, क्योंकि सबके पैसे लगे हैं, सबको रिटर्न्स चाहिए। तो फिल्म इन्होंने अच्छी बनाई है, सबने अच्छी बनाई होगी, इन्होंने अच्छी फिल्म बनाई है, अच्छी चलेगी। And I am very happy. मुझे तो क्या बर्फी जैसा रिलीज हुआ था, it had released in six hundred fifty screens and still did a business of hundred crore plus.
hmm, hmm, correct, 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 सही बात है।
तो screen is not very important, the timing and content is very important.
content, Content आपका सही हो तो।
तो कंटेंट सबका सही है, तो मुझे लगता नहीं कि तीन चार पाँच पिक्चरों से बहुत ज़्यादा फ़र्क आता है।
हम्म, हम्म,
और Queen is the latest example कि जिस दिन क्वीन रिलीज हुई थी, पांच पिक्चर चार पिक्चर उस दिन भी हुई थी और पूरे रश के साथ हुई थी।
हम्म, हम्म, सही, सही।
उसके बावजूद भी इट्स माना आज शोज बढ़ा दी उसके। Every day they are increasing the shows. आज उसके ग्यारह बारह शो चल रहे हैं।
वाशु जी, ऐसा लोग सोचते हैं कि जैकी भगनानी जब तक एब्सोल्युटली एस्टैब्लिश नहीं हो जाए, Vashu Bhagnani as a father will continue to make films, not really bothered about loss करे नहीं करे। Uh, ये कहाँ तक सही है? And second part of the question is, Jackie को बाहर की फिल्में आप नहीं करने दे रहे हैं या बाहर के अच्छे ऑफर्स नहीं आ रहे हैं?
चलिए, अच्छी बात आपने आज ही की है। वैसे तो हमेशा ऐसे ही होता है, पर इस बार ऐसे नहीं है। इस बार उसको एमएसएम ने साइन किया है, बट एमएसएम वालों ने मेरे से वो, वो बात की थी कि you have to go for all the interviews.
MSM जो आपके को प्रोड्यूसर्स हैं।
हाँ जी, नहीं मैं उनका को प्रोड्यूसर समझ लीजिए, सोनी वालों के, हाँ।
हाँ, करेक्ट, हाँ,
उन्होंने साइन किया जैकी को। तो दिस फिल्म तो एटलीस्ट उनके साथ करना, लेकिन मैं हमेशा बनाता रहूँगा बिकॉज मुझे पूरा भरोसा है, not because of Jackky Bhagnani, मुझे उस लड़के पे भरोसा है, क्योंकि जिस लड़के ने कल किसने देखा थी कि जो डिज़ास्टर हुई उसके बाद में फालतू में उसने बहुत अच्छा काम किया और बहुत अच्छी चली। हिंदुस्तान में बहुत ऐसे कम एक्टर्स हैं, बहुत कम एक्टर्स हैं कि जिसकी सब पिक्चर हिट होती है। जैकी के करियर में ये प-, पांचवी फिल्म है।
सही बात है,
पांचवी फिल्म के अंदर में Faltu was the super hit, Ajab Gajab और Rangrez was the below average film, disaster नहीं थे।
सही,
तो still it is happy and he is my son. तो I am as a producer मुझे ऐसा लड़का कहाँ मिलेगा कि मैंने सोलह अक्टूबर को पिक्चर चालू की और ट्वेंटी मार्च को रिलीज़ कर रहा हूँ। और अगर आप प्रोमो देखेंगे, forget about Vashu Bhagnani son, he is done a good job.
सही,
तो मैं किसी भी एक्टर को अगर लूँ, किसी भी एक्टर को, ही लुक द सेम।
सही।
अगर हाँ, अगर उसको एक्टिंग नहीं आती, काम नहीं आता, डांस नहीं आता, अरे उसको ऑफिस बैठा था, बिल्डिंगें बनाता बैठ के।
Then you wouldn't, you wouldn't.
आज मैंने रितेश के साथ छः पिक्चरें बनाई, अभिषेक के साथ दो दो तीन तीन फिल्में, तुषार के साथ पिक्चर बनाई, अर्जुन का, he is also my son.
तो why not with, uh, Jackie?
वो तो ज-, सन जैसे हैं और ये सन है,
Correct.
अफजाल जी, आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो आजकल कहते हैं कि यूथ सेंट्रिक फिल्में बननी चाहिए, तो आपका तो टाइटल ही Youngistaan है। इज़ दिस इंटेंशनल कि यूथ को अट्रैक्ट करे, यूथ को आकर्षित करे सिनेमा घरों तक, ताकि ये हो जाए, इसलिए ये Youngistaan वाला टाइटल रखें?
या एक्चुअली मैं जब स्क्रिप्ट पूरी बन के तैयार हुई, हम सब बैठे हुए थे और जो स्क्रिप्ट की बेसिक जो एक मैसेज है इसके अंदर, वो सिर्फ यूथ को ही नहीं केटर करता है, वो बेसिकली उस यंग एटीट्यूड को केटर करता है कि जहाँ पर एक जिसे कहते हैं जवां दिल, कि वो जवां दिल पचास साल का भी हो सकता है, साठ साल का भी हो सकता है, बीस साल का भी हो सकता है, अठारह साल का भी हो सकता है। और अगर देखा जाए तो इस फिल्म के अंदर वाकई में जैकी और नेहा को छोड़ के कोई भी यंग नहीं है, सिर्फ वही यंग है। <laughs> तो जी जी तो आ, मेरे ख्याल से ये कहना मतलब आ, आ, सही नहीं होगा कि सिर्फ केटर करने को यूथ को Youngistaan है।
बाकी सीनियर एक्टर्स हैं, हाँ, वेटरन्स। ओके।
Youngistaan इसकी रिक्वायरमेंट थी, इसकी नीड थी, और फॉर्चुनेटली वो सर के पास टाइटल था।
किस या किन फिगर्स से आप खुश होंगे? ओपनिंग, आजकल ओपनिंग Weekend बहुत बहुत मायने रखने लगा है।
देखिए बहुत मायने रखता है। मैं जैसे अभी क्वीन का ओपनिंग बहुत अच्छा हुआ, लेकिन बाद में अच्छा, हमारे हम, हमारा मेन भरोसा है आर कंटेंट. हमें ये नहीं, मैं कभी नहीं कहूँगा कि मुझे 20 करोड़ की ओपनिंग चाहिए, 5 करोड़ की चाहिए, 50 करोड़ की, 100 की। We have a fantastic film and we are very happy with the whole product. This movie I don't think so anybody can buy और सी विद मनी प्रोडक्ट. सिंगल स्क्रीन वाले हैरान हो जाएंगे, it's a clap trap moments जो बहुत दिनों के बाद लोग तालियां मारेंगे थिएटर में because of those language, इनकी language, that is not my language.
वाह। और आखिर में एक mechanical engineer, BTech in mechanical engineering, वो राइटर, डायरेक्टर, स्टोरी भी लिख लेता है, स्क्रीन प्ले भी लिख लेता है विद को राइटर्स, डायलॉग्स पर भी मेहनत करता है, डायरेक्टर भी बन जाता है। How did this change come about?
I had a flair for writing since childhood.
अच्छा
और मेरा बैकग्राउंड इस तरह का था कि घर पे कुछ पोएट्स, कुछ प्रोफेसर्स, टीचर पढ़ने, तो बच या सो तो एक माहौल बना हुआ था।
अच्छा, you hail from a family of poets and professors. Okay. Hmm
तो मैंने कुछ लिखा, कुछ डिबेट्स कंपटीशन में गया, कुछ जीता, फिर उसके बाद सब भूल गया।
hmm
ट्वेल्थ हुई तो इंजीनियरिंग करने आया मैं, और my parents kept on saying कि इंजीनियरिंग मत करो, ह्यूमैनिटीज़ में जाओ, तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं है इसमें, ये नहीं है, वो नहीं है। And finally I realised in the fourth year of my engineering कि मेरे ख्याल से ये लाइन मेरे लिए सही नहीं है, लेकिन मैंने कर लिया है। वो प्रोफेशनल कोर्स था, उसके बाद फिर मैंने कुछ काम भी करा as an engineer. And one fine day I just packed my bags and I said कि I, I don't think so this life is for me. I came back to, I came to Bombay.
Vashu ji and Afzal ji, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके। And let's just hope that आप लोगों ने जितने पैशन से ये फिल्म बनाई है, उतनी ही एक्साइटमेंट के साथ लोग देखें, लोग पसंद करें and the word spreads.
Thank you, thank you so much Komal ji, thank you, thank you.
Thank you, thank you so much. तो दोस्तों, ये थे Vashu Bhagnani और ये थे अफजाल। इनकी फिल्म Youngistaan इस शुक्रवार को रिलीज हो रही है। माहौल बिल्कुल सही है, इस माहौल में हम अक्सर इलेक्शंस की, प्राइम मिनिस्टर की, फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर की बातें करते हैं। Go and have a look at the film, because हो सकता है आपके वोटिंग में किसको वोट करना चाहिए, कौन सी पार्टी को वोट करना चाहिए, आपके वोटिंग में ये फिल्म आपको नई आइडियाज they and they make you more aware about the politics in the country. Friends, आज के लिए बस इतना ही। हमारी मुलाकात कल फिर होगी ETC Bollywood Business के एक और मज़ेदार एपिसोड में। इन द मीन टाइम आपके कोई सुझाव, कोई सजेशंस हो तो please do write in to us at Bollywood Business at Zee network dot com. And if you have any questions relating to the world of cinema, तो उठाइए अपना मोबाइल फोन, टाइप कीजिए बीबिज, स्पेस छोड़िए, टाइप कीजिए अपना पूरा सवाल, स्पेस छोड़कर अपना नाम टाइप करके भेजिए 57575 पर। You can follow us on Twitter at ETC Bollywood. This is Komal Nahta bidding you goodbye.